Hi everyone, welcome to my channel. देखिए, मैंने जब कुछ क्वेश्चन पेपर्स देखे थे, सैंपल पेपर जब मैंने देखा था जो पिछले साल में कुछ आए थे, उसमें Public Speaking का बहुत बड़ा जिक्र किया गया था। ठीक है, उन्होंने ये पूछ दिया था डायरेक्टली कि importance factors of public speaking. ठीक है, उन्होंने जो है, मैं आपको जो है बता दूं कि जितने भी आने वाले मेरे video tutorial है उसमें आपको जो है प्रैक्टिस करवाऊंगा क्वेश्चंस का, और जितने भी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे बीसीए का, वो मैं पूरा का पूरा जो है फर्स्ट ईयर का मैं कराऊंगा। ये मेरी आपसे गारंटी है और इतना मैं विश्वास आप रख सकते हो कि यहाँ से पढ़ने के बाद मैं गारंटी देता हूँ कि 90% आप नंबर उठा सकोगे। ठीक है, इतना मैं गारंटी देता हूँ आपको। बट हाँ, आप जो सीक्वेंस में पढ़ना, ऐसा नहीं कि आप जो है यहाँ से भी video पढ़ लें यहाँ से भी नहीं, आप मेरा पूरा का पूरा video पढ़िए, इतना विश्वास दिलाता हूँ कि 100% आपका जो नंबर उठेगा। ठीक है, देखिए मैं जो है बहुत मेहनत करना हूँ आपके ऊपर, और आप भी थोड़ा सा मेहनत करो, लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करो इस चीज़ को। ठीक है, और video पूरा देखना, स्किप नहीं करना है। ठीक है, तो पिछले जो क्वेश्चन आया था, ठीक है, 2017 में आया था कि important factors of public speaking, आप जो है इस तरह से बोल सकते हो important ingredients of public speaking. ठीक है, आप जो इंग्रेडिएंट के टाइप में भी आ सकता है, समझे आपको जो इसलिए मैं जो है पहले इंट्रोडक्शन Public Speaking का, मैं Public Speaking का ही बात कर रहा हूँ, आपको इसी के ऊपर जो है क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ दिए जाते हैं। ठीक है, तो हमारा Public Speaking मैं आपको क्या बताऊंगा, introduction, importance of public speaking skills, क्या इसका इंपॉर्टेंस होती है पब्लिक स्किल्स का, ग्लोसोफोबिया क्या होती है, importance factors of public speaking क्या हो, इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंस होती हैं, ठीक है, जो फैक्टर्स होती हैं, do and don't in public speaking, क्या करना चाहिए Public Speaking के सामने, क्या नहीं करना चाहिए, वो भी मैं बताऊंगा। ठीक है, और 7 tips to rock any public speaking events, ठीक है, आपको जो है ये भी मैं बताऊंगा। ठीक है, बट ये जो है लास्ट video में बताऊंगा, यानी आप जो आने वाले अगला video में बताऊंगा कि जो बहुत video लंबी बड़ी हो जाएगी। ठीक है, देखो मैं अगला video में आपको जो है इसको कंसिडर कर दूंगा। ठीक है, तो आपको जो है इस टॉपिक को जो एज इट इज जब जिस, जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ उस तरह से आपको जो है लिखने ही होंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। Public Speaking, आखिर Public Speaking क्या होती हैं। ठीक है, पहली बात तो यहीं पर हमारी खड़ी होती है कि Public Speaking क्या होती हैं। ठीक है, इंट्रोडक्शन पब्लिक, देखिए हो सकता है कि आपको जो है बता दिया जाए कि आपको लिख दिया जाए कि Public Speaking के ऊपर नोट्स लिखें, तो आपको इसी तरह इसी सीक्वेंस में लिखना है। ऐसा नहीं कि आप कहीं और कहीं और कुछ से लिख दिए, नहीं, आपको इसी तरह से लिखना है। ठीक है, आपको नंबर अगर चाहिए फुल तो आपको इस तरह से लिखना पड़ेगा। ठीक है, इंट्रोडक्शन की बात करते हैं। Public is the act of speaking face to face to a live audience. क्या होता है Public Speaking? क्या है? एक एक्ट है जो face to face live audience के साथ हम लोग बात करते हैं, कुछ भावनाओं से जो है व्यक्त करते हैं, कुछ जो है वार्तालाप करते हैं, कुछ टॉपिक्स को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स चुलाकर। ठीक है, it is an important skill which is use to educate, entertain और इन्फ्लुएंसेस द स्पीकर्स। ठीक है, ये क्या होता है हमारा, ये जो हमारा इसको क्यों यूज करते हैं, इसका बहुत सारा इंपॉर्टेंट स्किल्स भी है, जैसे कि आप एजुकेट करते हो, एंटरटेन करते हो और इन्फ्लुएंसेस करते हो। ठीक है, किसको? पब्लिक्स को।
When we think about the public speaking, we usually think that there is a formal occasions like corporate updates and conferences. But, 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 public speaking basically refers to the every time we talk to group of people, even if they friends, clients, clients, sorry, clients, colleagues and customers. क्या होता है कि हम लोग क्या सोचते हैं ना कि Public Speaking वो होता है जो आपका ओकेजन्स में होता है, कॉर्पोरेट में होता है, ऐसा नहीं है। Public Speaking का मतलब होता है कि आप जहाँ पर भी बात कर रहे हो ना, वो आपकी Public Speaking ही कहलाती है। चाहे तो आप फ्रेंड से बात कर रहे हो या अपने जो दोस्त, जो आपको जो है फ्रेंड से बात कर रहे हो, कजन से बात कर रहे हो, किससे जब अगर बात कर रहे हो ना, वो आपकी Public Speaking ही कहलाती है। बट Public Speaking का जब आप सोचते हो तो आप ये सोचते हो कि Public Speaking का मतलब कि पब्लिक के सामने बोल रहे हो, ना ना ना, ऐसा कोई बात नहीं है। Public Speaking it is not. Public Speaking is that कि when you are talking with your friends, लेकिन टॉकिंग विद फैमिलीज, इस तरह से होते हैं। ये हमारी जो हमारी Public Speaking कहलाती है, ठीक है। आगे बात करते हैं, चाहे तो आप जो है फ्रेंड से बात कर रहे हो, क्लाइंट से बात कर रहे हो या कॉलेज कलीग से बात कर रहे हो, कस्टमर से बात कर रहे हो, जिस तरह से आप बात करते हो उसी को हम Public Speaking कहते हैं, ठीक है। अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है बात करता हूँ। इंपॉर्टेंस क्या है, I M P O R T A N C E हमारा है, ठीक है। Importance Speaking in public speaking is the most basic, direct and powerful way one can communicate. Public speaking एक इतना पावरफुल है जो आप डायरेक्ट कम्युनिकेट सकते हो, ठीक है। क्या कर सकते हो, कम्युनिकेट कर सकते हो किसी से भी, ठीक है। और जब पब्लिक के सामने जाते हो तो कुछ कुछ जब नर्वसनेस होती है, आपको सब मैं बताऊंगा क्या है नहीं है, ठीक है। Good public speaking skills help to boost our confidence. जो, जो आप Public Speaking देते हो उससे आपको क्या होता है, आपको बड़ी बड़ी हेल्प ये मिलती है कि आपको जो कॉन्फिडेंस का जो लेवल होता है वो बहुत ही जो हाई चला जाता है, बूस्ट हो जाती है, ठीक है। And effective public speaking can help you succeed in your career. अगर आप अच्छा सा Public Speaking देते हो, ठीक है, आप पब्लिक जो स्पीकर बन जाते हो आप, ठीक है, तो आपको जो है कैरियर में आपको जो सक्सेस मिल जाएगा आपको। अब देखिए बहुत सारे ऐसे जो पब्लिक स्पीकर्स हैं जो आपको दिखाई देंगे, मैं नाम तो नहीं लेना चाहता, बस मैं बता देता हूँ, जैसे संदीप माहेश्वरी हो गए, सोनू शर्मा हो गए, वैसे बड़े बड़े क्या है हमारे Public स्पीकर्स तो हैं जो आपको मोटिवेट कर देते हैं, आपको इंस्पायर कर देते हैं, आपको मन को मोह लेते हैं, आपको ना आप क्या कर सकते हैं, आपको पूरी तरह से चक्कर लेते हैं आपको, ठीक है ना, आपको पूरी तरह से कवर कर लेते हैं उनकी बातों को, उनकी वाणी को जब आप सुनते हो तो इस तरह से। तो वही कहा जा रहा है कि an effective public speakers can help you success in career. जैसे देखिए संदीप माहेश्वरी जब बहुत पीछे थे, ठीक है, थे ना, जो जानता भी नहीं था, बट उस समय जब, जब उनका जो Public Speaking सामने आया तो लोगों को जो बहुत अच्छा लगा और उन्होंने क्या किया, अपना कैरियर ही बूस्ट कर दिया, कैरियर ही सक्सेस कर दिए, ठीक है। तो आप पब्लिक स्पीकर जब बनकर आप जो कैरियर अपना बूस्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद है public speaking skills benefits both the speakers and listener. जाहिर सी बात है कि Public Speaking जो है हमारा वो दोनों को फायदा होता है, या तो स्पीकर्स को भी और लिसनर को भी, यानी जो बोल रहा है उसको भी और जो सुन रहा है उसको भी। लिसनर क्या होता है, listeners learn from the speakers and entertain. क्या होता है कि जो लिसनर्स जो होती हैं वो क्या करती हैं, स्पीकर्स से सुनती हैं और एंटरटेन करती हैं, और जो होते हैं ना एंटरटेन करती हैं। Speaker boost confidence and last impression. क्या होती हैं कि स्पीकर्स क्या करती हैं, वो अपना स्पीकर्स क्या करते हैं ना, अपना कॉन्फिडेंस को बूस्ट कर लेती हैं। जैसे अब कॉन्फिडेंस उसका तो हाई हो गया, ठीक है। और लाइफ इंप्रेशन, लास्ट इंप्रेशन, जिससे आप जो Public Speaking करते हो, अगर आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई होता है, स्पीकिंग अच्छा से देते हो, तो आपका जो इंप्रेशन क्या होता है, बन जाता है ना। तो वही कहा जा रहा है कि लास्ट इंप्रेशन। आप जानते हो कि लास्ट इंप्रेशन इज क्या होता है, first impression is last impression, वही हमारे यहाँ पर बात हो जाती है, ठीक है। बात करता हूँ ग्लोसोफोबिया क्या होती है, ठीक है। तो ग्लोसोफोबिया कुछ नहीं होती है, बस फियर ऑफ Public Speaking. जब आप पब्लिक के सामने जाने से आप डरते हो ना, तो उसे ग्लोसोफोबिया कहते हैं। ये जो है कोई डिजीज़ नहीं है, ठीक है। ऐसा मत समझिएगा कि ये जो बहुत बड़ा डिजीज़ है, डिजीज़ नहीं है, बस थोड़ा सा एक है, लेकिन हाँ एक फोबिया है, डर होता है, ठीक है, उसे कहते हैं glossophobia. It is a fear of public speaking. जब आप पब्लिक के सामने जाते हो और आप डरने लगते हो, तो उसे कहते हैं glossophobia. It is very common phobia. और ये जो हर एक में होता है, अधिकतर अधिकतर में होता है, नाइन्टी, अब मैं कह सकता हूँ कि ट्वेंटी फाइव परसेंट में ऐसा देखा गया है ग्लोसोफोबिया प्रेजेंट होते ही होते हैं, ठीक है। ग्लोसोफोबिया जो है अधिकतर में होते हैं। और ये सब दूर करने का जो है मेन जो है ना, उसका जो आप जो मतलब आप उसको दूर कर सकते हो, आप जो बार बार ना पब्लिक के सामने जाकर जो है गलत ही बोलो, बट थोड़ा सा गलत बोलो और सही बोलते बोलते आपको समझ में आ जाएँगे, आप सही हो जाओगे, ठीक है। Research says that 25% of the population has glossophobia. ऐसा माना गया कि रिसर्च ने ऐसा, मतलब रिसर्च जो हुआ था उसमें पता चला है कि 25% जो पीपल पॉपुलेशन जो है हमारा वो ग्लोसोफोबिया से ग्रसित है, यानी उसको जो fear of fear of public speaking है, यानी जो पब्लिक के सामने जो है बोलने से जो डरता है उसे कहते हैं ग्लोसोफोबिया, ठीक है। इससे कुछ कॉमन सिम्टम्स भी हैं, ठीक है। Some peoples feel a slight nervousness at the very thought of public speaking. जब वो जो है ना फील करते हैं, जो हमारी जो पीपल्स होता है, जो इंडिविजुअल होता है, जो पब्लिक के सामने जाकर बोलने के लिए रहता है, तो कुछ नर्वस हो जाता है। उसके पैर देखिए, आप जो कुछ जज कीजिएगा, उसका पैर, पैर जो थोड़ा सा स्लाइटनेस जो मूव करने लगेगा, हिलने लगेगा, ठीक है, जैसे ऐसे होगा ना, ऐसा ऐसा हिलने लगेगा, ठीक है। और उसका जो जो ये होता है ना हैंड, हैंड ये भी जो है ना कुछ ऐसे इस तरह से होने लगेगा, ठीक है। तो जब आपको इस तरह से अगर आ जाए ना तो उसे नर्वसनेस कहते हैं। और स्लाइट नर्वसनेस मतलब कि थोड़ा सा, तो आप जब ऐसे देखोगे ना तो ये कॉमन सिम्टम, सिम्टम्स है हमारे, यानी लक्षण है। देखिए सिम्टम्स मतलब लक्षण होता है, ठीक है। ये क्या हमारे लक्षण है ग्लोसोफोबिया का। सेकंड कि हमारा some peoples experience full on panic and fear. देखिए एक, एक दूसरे तरह के पीपल क्या होता है ना, वो पूरी तरह से डर जाते हैं। जो हमारे दूसरे तरह के पीपल होते हैं तो पूरी तरह से पैनिक हो जाते हैं, एकदम अब मैं नहीं जाऊंगा, अब मैं क्या बोलूँ, उनका तो पूरा हार्ट अटैक, यहाँ तक कि जो हार्ट अटैक भी आ जाता है किसी किसी का। जब किसी किसी अचानक जो ऑडियंस को देखेंगे ना भरा हुआ, जैसे बहुत से ऑडियंस के देखेंगे, ठीक है, तो जो अचानक जो है इस तरह से होता है, बोलती ही बंद हो जाती है लोगों को, ठीक है, बहुत जो है डर लगने लगता है। तो ये दो सिम्टम्स है हमारे ग्लोसोफोबिया का। तो ये भी आ सकता है कि जो है ग्लोसोफोबिया क्या है, ये भी आपका जो है एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। उसके बाद हमारे important factors of public speaking, आखिर क्या क्या फैक्टर्स हैं जो Public Speaking को जो इन्हेंस कर सकती हैं, Public Speaking को जो आपको एकदम बूस्ट कर सकती हैं। आप Public Speaking में ऐसे बोल सकते हो जो और कोई नहीं बोल सकता है।
तो हमारा सिलेक्शन ऑफ द टॉपिक, आप जो टॉपिक को सिलेक्ट करो, किस टॉपिक पर आप बोलने जा रहे हो उस टॉपिक को आप सेलेक्ट करो। प्रिपरेशन ऑफ द स्पीच, आप जिस टॉपिक पे जो लिए हो, जो आप सेलेक्ट किए हो, उस पर आपको जो है स्पीच बनाओ, एक अच्छा सा कोटेशन डालो। प्रैक्टिस ऑफ द स्पीच, आज जो आपने प्रिपरेशन किया स्पीच का, ठीक है, आप उसको जब पूरी तरह से प्रैक्टिस करो, इतना बार प्रैक्टिस करो ना कि लोगों को जब आप सामने जाओ ना तो आप जो नर्वस नहीं फील करो, आपका जो है वो फियर हो जाए ना, वो, वो गायब ही हो जाए, ठीक है, आप डरो भी मत, ठीक है। कॉन्फिडेंस Public Speaking, आपको जो जब Public Speaking के सामने जाओ तब आप कॉन्फिडेंट रहो, यानी कि जो आपको कॉन्फिडेंट ही नहीं है, आपको फुल्ली कॉन्फिडेंट रहना है। ये होता है मेरे Public Speaking. अब मैं बात करता हूँ selection of public selection of topics, preparation of speech and practice of the speech and confidence public speak. अब मैं आपको जो एक एक टॉपिक करके मैं आपको समझाऊंगा। आपको जो मेन जो टॉपिक है ना, आपको यहाँ से स्टार्ट हो जाती है। हो सकता है ग्लोसोफोबिया भी आए, बट हाँ ये भी इंपॉर्टेंट है कि important factors of public speaking. आपको जो बोल देगा कि इंपॉर्टेंट फैक्टर्स कौन कौन से हैं Public Speaking का, तो आपको ये पॉइंट्स लिखने हैं और ये पॉइंट्स नहीं लिखने हैं। अब तो ये तो मेरा हेडिंग है, अब इसके अंदर चलते हैं, ठीक है। देखिए मैंने जो एक एक जो टॉपिक लिया है ना, वो आपको इसलिए लिया है ताकि आपको पूरी तरह समझा दूं और पूरी तरह मैं नोट्स बनवा दूं, क्योंकि देखिए आपके पास अल्टीमेट गोल क्या है आपका, नोट्स ही नहीं रहेगा तो कोई पढ़ेगा कहाँ से, ठीक है। तो आपको मैं यहाँ से भी दे रहा हूँ, ठीक है। Selection of the topic have certain steps. आपको जो है सिलेक्शन ऑफ जब टॉपिक कर रहे हो, ठीक है, जब सिलेक्शन ऑफ टॉपिक कर रहे हो तो आपको कुछ ना कुछ जो आपको दिमाग में रखने पड़ते हैं, ठीक है। फर्स्ट क्या है हमारा, देखिए एक मिनट, हाँ तो दोस्तों क्या था हमारा, selection of the topic have certain steps and selection of topic का कुछ जो है स्टेप्स है हमारे पास। पहला क्या है हमारा, identification of the speaking events and purpose behind it. आप जो है जिस चीज पे बोलने जा रहे हो, जिस चीज पे जो है आप मतलब वार्तालाप करने जा रहे हो, पब्लिक के सामने बोलने जा रहे हो, तो आप उस इवेंट्स के बारे में और उसका पर्पस जानो कि उस जो इवेंट्स है हमारा, जो हमारा Public Speaking बोलने जा रहे हैं, उसके पीछे का क्या कारण है, क्या उसके पीछे कुछ बैकग्राउंड चल रहा है, क्या है। जैसे कि हम जो बोलने जा रहे हैं टीचर्स डे, तो जैसे जैसे बोल रहे हैं ना कि हम लोग जो है चौदह तारीख को टीचर्स डे है, तब जैसे हम बोलते हो ना तब टीचर्स डे, तो आप उसके बिहाइंड तो पीछे वाला बात सोचो कि क्या क्या था उसके पीछे, ये सब बातें, ठीक है। Don't make an assumptions and select the topic, be aware of the nature and the event. आपको क्या करना है, आपको एजम्पशन में रहना ना कि मैं तो मुझे आती है, मैं तो बोल दूंगा। देखिए Public Speaking में आप क्या बोलते हो तो पब्लिक कोई मूर्ख नहीं होती है। पब्लिक आपके सामने जो सुनने के लिए होता है ना, वो आपसे भी टैलेंटेड होता है, तब तो आपको जज करने के लिए सुनने के लिए आया है। Public Speaking आप कम मत समझो। आप, अगर आपने गलत बोला ना तो आपके ऊपर जो है कुछ और भी बरसने लगेंगे, ठीक है, ये होती हैं। डोंट मेक एन अजम्पशन, आपको अजम्पशन नहीं बनाना है। एंड सेलेक्ट द टॉपिक, आपको सेलेक्ट करना है टॉपिक और स्पेसिफिक टॉपिक को सेलेक्ट करना है ताकि आपको जो गलत ना हो। Be aware of the nature and the events, क्या करना है कि be aware of the nature of the event.
आप जो है पूरी तरह से एकदम अवेयर हो जाइए किस चीज़ के बारे में कि जो आप इवेंट्स है हमारा, आप उसके नेचर को पहचान लीजिए कि हाँ आप जो पंद्रह अगस्त में बोलने जा रहे हैं, छब्बीस जनवरी के बारे में बोलने जा रहे हैं, ठीक है, शिक्षा दिवस के बोलने जा रहे हैं या होली पर बोलने जा रहे हैं। आप जब इस तरह से मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, आप उसके बारे में पूरी तरह से अवेयर हो जाइए कि हाँ आखिर किस चीज़ के बारे में बोलने जा रहे हैं, कि मोटिवेशन के बारे में बोलने जा रहे हैं, प्रशासन के बारे में बोलने जा रहे हैं, कम्युनिकेशन के बोलने में जा रहे हैं, ठीक है। आपको इस तरह से आपको जो इस तरह से हो जाना है, ठीक है, आपको पूरी तरह से अवेयर हो जाना है, नेचर उसको जान लेना है कि हाँ जैसे मैं बोल रहा हूँ कि होली, तो उसका पूरे के पूरे नेचर में डालने कि हाँ इस तरह से होगा, इस तरह से मैं बोलूँगा, इस तरह से मैं करूँगा, इस तरह से करूँगा, ऐसे कुछ, ठीक है। उसके बाद हमारा बी, सेकंड क्या है हमारा बी, तो हमारा सेकंड पॉइंट है हमारा B, know your, know your audience, ठीक है। आपको जो ऑडियंस को पहचानना है, अगर आपको पता चले कि आप जो है, आप ऐसा थोड़ी ना कि ऑडियंस ऐसे ही चले जाती हैं, आपको ऑडियंस को भी पहचानना है, आपको देखने पर ही पता चल जाएगा। आप जब उसको पर्सनालिटी को जब देखोगे ना कि हाँ वाह, अब इस पर्सनालिटी से आप समझ जाओगे ना कि हाँ ये जो कितने पढ़े लिखे हैं, ठीक है। The speaker must try to gather information of the listeners. आपको जो, जो आप बोलने जा रहा है, आप क्या करो ना कि स्पीकर्स हो तो आपको जो है एक एक काम करना है, कोशिश करना है कि आप जो इन्फॉर्मेशन को गैदर करो कि कौन कौन सुनने आ रहा है आपको भाषण को। क्योंकि देखिए अल्टीमेट गोल क्या हमारा, किसी चीज़ को रखना, बात को जो है रखना पब्लिक के सामने। तो आप पब्लिक के देखिए, पब्लिक अगर वहाँ पर आ रही है, अगर पब्लिक अगर अनएजुकेटेड है तो तब आपके लिए थाली जो है आपको ये, अम, क्लैप कर देगी। बट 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 अगर आप अगर बाई चांस अगर, अगर पढ़ा लिखा हो, अगर आपने गलती बोला तो क्या करेगा, समझ गए ना आप, ऐसा होता है। इसलिए आप जो है इन्फॉर्मेशन को गैदर कर लेना है कि आपको लिसनर के बारे में। The information include age, gender, education, hobbies, experiences, field, jobs, roles etcetera. आपको क्या करना है, जब आप, आप जान रहे हो कि नो योर ऑडियंस, आप जो ऑडियंस के बारे में जान रहे हो तो इतना याद रखिए कि आप उसको वो एज के बारे में जानिए कि कौन से एज से बिलोंग कर रहा है, कौन सा जेंडर आपका, एजुकेशन कहाँ तक है, हॉबीज क्या है उसका, एक्सपीरियंस क्या है उसका, फील्ड क्या है, जॉब क्या है, रोल क्या है। आपको इससे सबको जो है लिसनर्स का आपको पता चलना चाहिए, ठीक है। अगर ऐसा पॉसिबल हो, ट्राई करने की मैं बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं करने की बात कर रहा हूँ, ट्राई करने की बात, अगर ऐसा आपको पॉसिबल है, क्या होता है ना कि कभी कभी सेमिनार होते हैं ना, बड़े बड़े सेमिनार, तो उसमें जो है पहले नाम लिखा जाता है कि हाँ मैं आने वाला हूँ, मैं आने वाला हूँ। आपको जो है दस पंद्रह लोग आते हैं या बीस पच्चीस लोग आते हैं, जैसे संदीप माहेश्वरी का जो है जो लेक्चर्स होते हैं, जो आपको जो मोटिवेशन आपको देते हैं वो, तो उसमें जो है नाम उम सब कुछ आता है। और, और वो क्या करते हैं वो, वो यही करते हैं ना कि मोटिवेशन को जो आपको जो मोटिवेशनल स्पीकर्स होते हैं या जो भी जो पब्लिक स्पीकर्स होते हैं, वो जो है पहले जो लिसनर्स होते हैं ना उसका पूरी तरह से जज कर लेते हैं, पूरी तरह से पता कर लेते हैं कि आखिर आखिर लिसनर्स जो आने वाले मेरे पास किस तरह से आने वाले हैं, और उसी की तरह से अपना जो वाणी को यूज करते हैं, अपना वर्ड्स को यूज करते हैं, अपना जो बात को रखते हैं ना, इतने बड़े बड़े बात बोलते हैं, कभी गीता का, कभी महाभारत की, इस तरह से बात बोलते हैं, ठीक है। देखिए इसके बाद क्या हमारा सी, सी पॉइंट क्या हमारा, think about your interest and what you are good at. आपको जो अब अपने बारे में सोचना है, आपने ऑडियंस के बारे में पता कर लिया, ठीक है, आपने जो है पर्पस जान लिया, एडॉप्शन भी नहीं किया, सर आपने टॉपिक को सेलेक्ट कर लिया, ऑडियंस को भी जान लिया, और उसके बाद अपने बारे में सोचना है कि आप क्या किस टॉपिक में इंटरेस्ट हो, हम्म?
होता है ना, टीचर्स क्या करता है, बोलता है कि आपको जिस टॉपिक में इंटरेस्ट है आप आकर जो है Public Speaking इस चीज़ में दे सकते हो। तो आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से आप किस चीज़ में अच्छा हो आप उसमें आकर बोलना। वही तो लिखा हुआ है यहाँ पे कि think about your interest and what you are good at. आप किस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं और कौन सा ऐसा टॉपिक है जो आपको बहुत भाता है, मतलब बहुत अच्छा आपको लगता है और जानते भी हैं, ठीक है। हमारा सी पॉइंट हो गया। डी पॉइंट है make a list of all the possible topics. आप उस टॉपिक्स को लिस्ट बनाएं, पॉसिबल, पॉसिबल जो टॉपिक्स आपके हैं, जो सम, आपको आते हैं टॉपिक्स, आप उसको जो लिस्ट बनाएं कि हाँ मुझे ये आती है, आती है, और उसमें से जो सबसे ज़्यादा आता है उसको आप जो है लिस्ट बनाओ, ठीक है। तो topic must be reviewed and best topic must be shortlisted. आपको क्या करना है कि जो सबसे आपको, आपको जो बेस्ट टॉपिक लगे आप उसको शॉर्टलिस्ट कर लो, ठीक है। ऐसा तो नहीं कि सब बहुत सारा जो है टॉपिक्स आपको हो जाएंगे, कवर तो नहीं होते हैं, ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो सबको जो है कर लेगा या सब टॉपिक को भी कवर कर लेगा, नो नो नो, ऐसा कुछ नहीं होता है। अनफाइनलाइज्ड टॉपिक, आप उसके बाद क्या करना है, जब शॉर्ट लिस्ट कर लो आप उस टॉपिक को कि हाँ मुझे ये आती है, इसमें मेरी पकड़ अच्छी है, इसमें पकड़ मेरी अच्छी है, तो उसमें से भी एक जो है ना निकालो। क्या करता है, मान लीजिए आपने जो है दस यहाँ टॉपिक क्रिएट किए, ठीक है, आपने जो है दस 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 इसमें से टॉपिक लिए, तब इस दस टॉपिक में से भी ना एक टॉपिक निकालो कि हाँ मुझे ये फाइनल, फाइनलाइज्ड फाइनल टॉपिक है और उस टॉपिक में मैं जो है हंड्रेड परसेंट दे सकता हूँ अपना एकदम फुल्ली, ठीक है, इस तरह से होता है। उसके बाद क्या हमारा finalize your decision and working on, on it with full focus. क्या करना है, ये क्या हमारा पॉइंट्स, आपको आप जो डिसीजन लिए कि हम फाइनल, फाइनल टॉपिक कर लिए, आप पूरा डिसीजन ले लेना है और उसके ऊपर जो है फोकस करना स्टार्ट कर देना उसी टाइम से, ठीक है। आपको पूरी तरह से फोकस करना स्टार्ट कर देना, ऐसा नहीं कि आपको जो है हाँ मैंने सेलेक्ट कर लिया और छोड़ दिए, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सेकंड क्या हमारा, देखिए सेकंड क्या था हमारा, प्रिपरेशन ऑफ अ स्पीच। आप आपको ये प्रिपरेशन ऑफ अ स्पीच करना है, आप किस तरह से प्रिपरेशन कर सकते हैं स्पीच का, वही मैं बताता हूँ। Preparation of the speech. For writing an effective speech you must fit your ideas into a logical structures. आपको क्या करना है, एक अफेक्टिव स्पीच देना। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी जाकर वहां बोल देना, आप पब्लिक के सामने दे रहे हो, आप पब्लिक आपको जो है एजुकेटेड बहुत होते हैं तभी तो आपको सुनने आए हैं, ठीक है। क्या होता है effective speech, you must fit your idea. आप उस स्पीच के अंदर अपना आइडियाज को फिट करो, ठीक है, इनटू अ लॉजिकल स्ट्रक्चर। ऐसा नहीं कि आप ऐसे ही लॉजिक के स्ट्रक्चर में, यानी आप उस लॉजिकल मतलब जो होते हैं लॉजिक समझ रहे हो ना, उसी की वजह से आप जो है आप लॉजिकल वर्ड्स यूज करो, लॉजिकल चीज़ें को यूज करो, और उससे आप बोलो ना तो आपको लगना चाहिए कि हाँ लॉजिकल स्ट्रक्चर की तरह दे रहा है, तब तो आपका अफेक्टिव स्पीच होंगे, ठीक है। The speech must have a clear defined opening, body and conclusion. ऐसा नहीं कि आप जो है, अ, क्या होता है ना, कुछ स्पीच में ऐसे देते हैं लोग जो है कंक्लूजन पहले ही दे देते हैं, बॉडी बाद में बताते हैं, ओपनिंग जो है लास्ट में देते हैं। ऐसा नहीं करना है, आपको सबसे पहले ओपनिंग बताना है, इंट्रोडक्शन देना है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ क्या होता है।
ओपनिंग के बारे में बताता हूँ, उसका बॉडी के बारे में बताऊँगा, उसका कंक्लूजन के बारे में बताऊँगा। स्पीच देते समय क्या करना है हमें, यानी आप पब्लिक स्पीकर में से क्या करना है, ओपनिंग इंट्रोडक्शन। आप ओपनिंग करना है कैसे, इट शुड बी कैची। आप जब किसी चीज़ का जो है ना, आप क्या कर रहे हो, आप जब भाषण दे रहे हो पब्लिक के सामने तो आपको एकदम कैची होना चाहिए, एकदम एकदम पकड़ में आना चाहिए, एकदम बढ़िया लगना चाहिए उसको, एकदम कैची होना चाहिए, ठीक है, एकदम अच्छा लगना चाहिए, इंटरेस्ट आना चाहिए उसको, इस तरह से होना चाहिए पब्लिक स्पीकर्स के अंदर। Start topic with any quotation. आप जो है ना किसी भी जब टॉपिक को स्टार्ट करते हो उसे कोटेशन दो। कोटेशन समझते हैं आप, जो है कैसे होता है ना कि कुछ कोटेशन होते हैं, आप उस कोटेशन को यूज करो, सॉन्ग्स का यूज करो, कुछ सॉन्ग्स का भी आप यूज करो जो आपको जो बहुत अच्छा लगता है। ज़्यादा ये नहीं कि बहुत बड़ा सॉन्ग, मैं भाई दो लाइन की बात कर रहा हूँ, दो लाइन चार लाइन की बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि आप सॉन्ग के गाने लगेगा तो, तो, जो, तो, तो और बेकार हो जाएंगे, ठीक है। ह्यूमर, क्वेश्चंस, आप क्वेश्चन से भी स्टार्ट कर सकते हो। Ask the question from the publics, yes you have the rights and, and you just make a opening is very well defined. आपको जो बहुत ही अच्छा आपको जो ओपनिंग देना है, ठीक है। उसके बाद मतलब मैं बॉडी के ऊपर, बॉडी क्या होती है, एलोबरेट द सब्जेक्ट. आप जिस टॉपिक पे जो है बात कर रहे हैं, ठीक है, आप जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं आप उसको एलोबरेट करें कि धीरे धीरे खींचते जाइए, बड़ा होता जाइए, ठीक है। Give relevant information about the topic. ऐसा नहीं कि आप जो रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन देना है, ठीक है, इरेलीवेंट जो हमारा होती है रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन ही देना है, इरेलीवेंट इन्फॉर्मेशन नहीं देना है। मतलब आपको ऐसा नहीं कि आप गलत उस टॉपिक से हट कर देना है, यानी उस टॉपिक से हटकर हमें इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है, हमें जो है भाषण नहीं देनी है। अगर आपने कुछ ऐसा किया तो आपके जो Public Speaking है वहीं पर जो बेकार हो जाएंगी, ठीक है। स्टेट द एग्जाम्पल, आप जो है जब बात कर रहे हो Public Speaking का, बिना एग्जाम्पल का Public Speaking इम्पॉसिबल, जो इम्पॉसिबल ही नहीं, अच्छा ही नहीं लगेगा, जाहिर सी बात अच्छा नहीं लगेगा, और कोई आपको बात को सुनेगा ही नहीं। प्रूफ देखिए, प्रूफ किस चीज़ से होती है, एग्जाम्पल से तो प्रूफ होती है। जैसे मैं देता हूँ एग्जाम्पल में Mahatma Gandhi, truth and non violence, देखिए मेरे पास कितना साहस आ गई, मेरे पास एकदम ताकत आ गई कर तेरी, हाँ सत्य अहिंसा की जब मैं बात कर रहा हूँ तो अगर गांधी जैसा सत्य अहिंसा पर चल सकता तो मैं क्यों नहीं, प्रूफ आ गया आपके पास, तो एग्जाम्पल तो देना पड़ता है। उसके बाद कंक्लूजन। कंक्लूजन क्या होती है कि आप जो कंक्लूजन लास्ट में क्या करो, summarise the topic in the short, आपको जो उस जो आपने दिया है उसके ऊपर जो समराइज करो छोटा सा, ठीक है। सेकंड क्या है, give the main message to the audience, आपको जो है मेन मैसेज जो है ऑडियंस को देना है लास्ट में, ठीक है। And make it interesting and fun speech. आपको क्या करना है, आपको जो है लास्ट में आपको सबको हंसाना भी है, ऐसा नहीं आप जो है उनको इमोशनल करके रोते हुए करके छोड़ दिए, बेकार हो गया, गया Public Speaking गया आपका, ऐसा नहीं करना आपको। Make it interesting and fun speech, आपको जो इंटरेस्टिंग बनाना देना है एंड उसका तो फन देना है। लास्ट में आपको जो है बाय बाय करके नहीं ऐसे जाना है, ठीक है। आपको जो उनके उनके चेहरा पर स्माइल देना है, आपको उनके चेहरा पर एकदम खुशी एक ऐसी देनी है जो आपको झलकने लगे, ठीक है, और उनको, उनको इंटरेस्ट आने लगे कि आप वाओ। और ऐसा लास्ट में वो ऐसा बोले कि काश कितने अच्छे बोल रहे थे, काश आज जो है फिर से वो दोबारा उनके साथ बात करने का मौका मिले, सुनने का मौका मिले। जैसे विकास दिव्यक्रांति सर, जानते ही हैं विकास दिव्यक्रांति सर के, ठीक है, उन वैसा आप जो वैसा होना चाहिए।
देखिए अब क्या हमारा प्रैक्टिस स्पीच, ठीक है, प्रैक्टिसाइजिंग द स्पीच, प्रैक्टिसिंग लिखा हुआ है। प्रैक्टिस अनटिल यू आर फैमिलियर, आप उस चीज़ को जब तक प्रैक्टिस करते रहिए जब तक आप फैमिलियर नहीं हो जाते, उससे जान पहचान के नहीं बन जाती है। ऐसा नहीं कि आप जो एक बार पढ़े, हाँ मुझे तो आ जाती है मैं छोड़ दूँगा, आप छोड़ना हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। आपको जो फैमिलियर हो जाना है उस चीज़ से, उस बारे में हो जाना है कि हाँ मुझे अच्छी तरह से आती है, ठीक है। विमेन एम्पावरमेंट, आपको जब, जब तक पूरी तरह से नहीं आ जाए कि आप जो है पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन गैदर करो किस चीज़ का, विमेन एम्पावरमेंट को, उसके बाद आप बोलो, ठीक है। उसके बाद हमारा प्रैक्टिस आउट लाउड, ठीक है। और क्या करना है, जब प्रैक्टिस करना था बोल कर प्रैक्टिस करना है, ऐसा नहीं कि मन में हम्म, हम्म, ऐसे करके नहीं, प्रैक्टिस करना है आपको, बोल कर प्रैक्टिस करना है, ठीक है, क्योंकि आपको बोलना है तो अल्टीमेट गोल आपको तो बोलना ही है ना पब्लिक के सामने। ऐसा ना आपको जो ऐसे जाकर जो वहाँ पर ऐसे कर दोगे, फेस एक्सप्रेशन दिखाना है, नहीं। रिकॉर्ड योर प्रैक्टिस, अगर आपके पास पॉसिबल हो ऐसा कुछ तो आप जो है फ़ोन में रिकॉर्डिंग करो, जहाँ भी आपको सुविधा है आप वहाँ पर रिकॉर्डिंग करके प्रैक्टिस करो कि हाँ मेरा कितना आवाज़ अच्छा है, कितना कहाँ चाहिए, कितना टोन कहाँ पर चाहिए, कहाँ पर फ्रिक्वेंसी कम होना चाहिए, कहाँ पर फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होना चाहिए, इस तरह से। Check the duration, last point, आपको जो ड्यूरेशन भी चेक करना है कि कितना बड़ा हम बोल दिए, ऐसा पता चलता है कि आपको पता आधा घंटा था, आपने जो है एक घंटा जो है बोलना स्टार्ट कर दिया, तो आपको जो पब्लिक वहाँ पर भी जो है कुछ और बरसाने लगेगी, ठीक है। Does in public speaking and देखिए आपको पब्लिक स्पीकिंग क्या करना चाहिए, ठीक है, पब्लिक स्पीकिंग आपको क्या करना चाहिए ये आपको बताता है। Relax and confident, does in public speaking, public speaking के सामने जो है क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए मैं बताता हूँ। रिलैक्स एंड कॉन्फिडेंस, पहली बात एकदम रिलैक्स हो जाइए। जैसे आप मंच पर जाइए, स्टेज पर जाइए, तो आप एकदम आराम से रिलैक्स हो जाइए एंड कॉन्फिडेंट अपने अंदर लाइए। देखिए कॉन्फिडेंट लाना नहीं पड़ता, हालाँकि कॉन्फिडेंट अंदर से ही होता है, जरा सोच कर देखिए ना, कॉन्फिडेंट अंदर ही होता है, बट उसको पहचानना पड़ता है। Have a energetic and positive start, आपको क्या करना है, एकदम एनर्जेटिक हो जाना है, पॉजिटिव वे से स्टार्ट करना और स्माइल के साथ। ऐसा नहीं कि आप जो गए और एकदम गुस्सैल तरह के ये वो बोलने लगे, नहीं, स्माइल के साथ स्टार्ट करनी है। एक जो पब्लिक स्पीकर होता है ना यार, मतलब आप सोच नहीं सकते हो किस तरह से मोहित कर सकता है, आपको अट्रैक्ट कर सकता है। यू हैव टू ना सोच नहीं सकते हो कि किस तरह से कैसा एक्सप्रेशन देगा, कैसा बोलेगा, आप सोच नहीं सकते, वो आपको मोहित कर लेगा, ठीक है। स्माइल के साथ स्टार्ट कीजिए। Do not start directly with the main topic, वही तो मैं बता रहा हूँ आपको, आपको जो डायरेक्टली मेन टॉपिक से नहीं स्टार्ट कर देना है, आपको जो डायरेक्ट टॉपिक से स्टार्ट ही नहीं करना, आपको उससे पहले आगे पीछे कुछ, आगे पहले कुछ बताओ, कोटेशन जो यूज करो, कुछ स्माइल्स लाओ, ये सब करना है। पहले वो तो पब्लिक को हंसाओ, पहले पब्लिक को पहले आप जो स्माइल्स दे दो। स्पीक लाउडेड, अगर करना स्पीक जो है लाउड करना है, ऐसा नहीं कि आप जो है मन में भुनभुना रहे हो, विस्परिंग कर रहे हो, ऐसा कुछ बात नहीं है। Use simple and understandable language, आपको क्या करना है, आपको यूज करना है अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज का। ऐसा नहीं कि आप जब भारी भरकम बड़ा बड़ा शब्द बोल दिए, पता चलता है कि ले हो गया, आपको कोई समझ में नहीं आया। समझ में आना चाहिए ना। हो सकता है कि वहाँ पर लिटरेट पर्सन ही बैठा हो, लिटरेट पर्सन ही पता यानी पढ़ा लिखा ही बैठा हो, एजुकेटेड अनएजुकेटेड दोनों पर बैठा होगा। तो अगर जो एजुकेटेड, एजुकेटेड जो बैठा होगा वहाँ पर्सन तो तो समझ लेगा, लेकिन अगर अनएजुकेटेड बैठा हो तो नहीं समझेगा, तो समझेगा ही नहीं, उसको पब्लिक स्पीकिंग समझ में नहीं आएगा कि क्या बोल रहा नहीं बोल रहा, वहाँ चल के उठ देगा, चल देगा वहाँ से, ठीक है।
Use more gesture and different pitch of sound. क्या करना है आपको? पिच ऑफ साउंड, देखिए gesture and pitch of sound, आपके बॉडी लैंग्वेज के साथ साथ पिच ऑफ साउंड का भी यूज करना है। कहाँ गत्ते बोलना चाहिए, मतलब कहाँ धीरे बोलना चाहिए और कहाँ जो है थोड़ा सा आवाज़ में बोलना चाहिए, ये भी आपको पता होना चाहिए। Proper eye contact very important, eye contact तो पूरा होना चाहिए, ठीक है, आई कॉन्टैक्ट आपको पूरा होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। आज के रैंडम क्वेश्चन, आप जो है ना क्या करो Public Speaking के सामने जब आप स्पीकिंग दे रहे हो तो उस समय आप कुछ पूछ भी सकते हो कि हाँ क्या है नहीं है, आप जो कुछ क्वेश्चन भी पूछ सकते हो, ठीक है। देखिए लास्ट हमारा है don't in speaking public speaking, आप क्या नहीं करना चाहिए Public Speaking के सामने, ठीक है। डोंट बी स्कैर्ड, आप जो डरना नहीं है पहली बात, ऐसा नहीं कि आप जाना है वहाँ पर डर जाना है और डर के मारे जो है ऐसा कर गिर जाना है, बिल्कुल नहीं। Don't deliver the speech in hurry up, क्या करना है आपको हड़बड़ा कर नहीं देना है, स्पीच देने का हो ना, भाषण देने का हो तो आपको हड़बड़ाना नहीं है, ठीक है, एक जरा से भी आपको हड़बड़ाना नहीं है, ठीक है। Avoid talking with hands in pockets, आपको जो है पैक पॉकेट में जो है हैंड नहीं डालना है। जैसे कि आप लोगों को जो है कोई भी मैम समझाती हैं, प्रीति मैम या कोई भी मैम आपको समझाती हैं कोई भी चीज़ के, जैसे मैं एग्जाम्पल मैं दे लिया हूँ, तो जैसे कोई भी मैम या सर समझाता है आपको कि पॉकेट में हैंड डाल करना, तो यही यहाँ पर मैंने लिख दिया है। Do not make any comment which can hurt audience, एकदम बिल्कुल बात, आपको जो किसी तरह का कमेंट नहीं करना है जो ऑडियंस को हर्ट कर दे, वरना अगर ऑडियंस हर्ट हो गए तो वहाँ से पर जो है अपना हर्ट भेजने लगेगी आपको पास, समझ रहे हैं ना बात को, समझ रहे हैं ना। Avoid repetition in your speech, आपको क्या करना है, एक ही चीज़ को जो है बार बार नहीं रिपीट करना है, ठीक है, आपको जो है एक ही चीज़ को बार बार नहीं रिपीट करना है। आपने एक सेंटेंस बोला फिर से वही सेंटेंस, फिर से वही सेंटेंस, आपको इस तरह से नहीं करना है। डोंट साउंड रूड और एग्रेसिव, आपको जो है एकदम गुस्सा में नहीं बोलना है, आपको ऐसा नहीं गुस्सा में बोल रहा था ऑडियंस भी गुस्सा में आ जाएगी, आपको जो है फिर फुल बरसना स्टार्ट हो जाएगा अच्छा से, अच्छा वाला फुल, ठीक है। उसके बाद हमारा do not read from your notes और स्लाइड्स, ये बिल्कुल सही बात। कुछ लोग क्या होता है Public स्पीकर, Public स्पीकर क्या होते हैं कि अपना जो नोट्स लेकर जाते हैं और अपना जो Public Speaking के सामने जो है Public Speaking के सामने जो है पब्लिक के सामने जो है स्पीकिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, बोलना स्टार्ट करते हैं नोट्स से। ऐसा कुछ नहीं करना, नोट्स एंड स्लाइड्स को यूज नहीं करना है। Avoid of fillers like you um etcetera, आपको जैसा नहीं कि ऐसा जो है, हम्म, करना होगा, Public Speaking दे, दे रहे हैं, दे रहे हैं, आप ऐसा करना, आह, इस तरह से आपको यूज नहीं करना, उम, आ यूज नहीं करना है, ठीक है। Do not forget about the time, last point क्या आपका कोई, आपको जो है ना टाइम को जो फॉरगेट नहीं करना है, ऐसा नहीं कि आपको पता नहीं चला कि जो फ्लो फ्लो में कहाँ चले गए, कितना टाइम था, कितना चले गए, ठीक है, आपको ये जो है याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। तो देखिए कुछ मैंने पॉइंट्स बताए हैं, अगर आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और उन लोगों तक पहुँचाइए जिनको ज़रूरत है, ठीक है। Thank you so much.